नमस्ते दोस्तों सुवागते आप सभी का हरे कृष्णा मेरे प्यारे विद्यार्थियों अपने हरोज के रियाज सेशन्स में वैसे ही मेरे दिये हुए वीडियोज पे आपने नियमित प्रैक्टिस की उसका रिजल्ट आप confidently अच्छी तरह सुर में गाने लगे हो आपके higher notes ही strong हुए हैं अब हम तरक्की की और और एक कदम उठाएंगे अब सारे वीडियोज काली पांच पट्टी में याने ए शार्प स्केल में तारसब तक के रे और गर तक बनाए जाएंगे क्योंकि आपके stand alone शुद्ध स्वर वैसे ही stand alone रे कोमल गर कोमल मतीवर धर कोमल नी कोमल ये सभी सुरों के exercises अच्छी तरह से होने लगे हैं इसलिए इस वीडियो से शुरुआत करते हैं काली पांच में सारे के सारे विकृत स्वर याने रे गर धर नी कोमल और मतीवर इनका प्रयोग करके अपनी आठ ताने वैसे ही दो सवर, तीन सवर, चार सवर, पांच सवर और अनकॉमन अलंकार्स के वीडियो अपलोड होते रहेंगे वैसे ही अपने रियाज सेशन में इसी तरीके से रियाज करवाई जाएगी format वो ही रहेगा पहले round पर मैं गाऊंगा और बजाऊंगा जब आपको सिर्फ सुनना है ताकि आपको वो लगाए हुए सूर सही तरह से समझ में आ जाएंगे फिर अगले पांच round पर जब मैं कहता हूँ आप गाईए तब आपको गाने की कोशिश करनी है ऐसे पांच अलग-अलग रफ्तारों में इसे हम करेंगे आप आपकी practice continued रखिए हमें काफी सा रा अभ्यास करना है संगीत की दुनिया में संगीत एक महासागर है ये दिलों से निकलता है और दिलों तक पहुंचता है संगीत अद्निया डॉक्टर टेंग से जी की जो थाट पद्धती है उसके मुताबिक रेगर धनी कोमल और मौती उर एसवर भाव प्रिय थाट में लगते हैं आज वियाज करेंगे काली पांच पट्टी में तारसब तक के रे और गर तक सारे विकृत स्वरों का प्रयोग करके आरोह अवरोह काली पांच में सारे विकृत स्वर किन उगलियों से बजाये जाते हैं ये पहले बाय हाथ के वादक जो हैं वो देखें सारे मेर बतानी सारे गर गरे सानी अब दाय हाथ वाले फिंगर्स देख लें कांई षारे आमानारनी सांब्रे घर्सारी प्रता दो चलो शुरुआत करते हैं रियाज करते हैं आप गई है आप गई है आप गई है आप गई है आप गई आप गई रफ्तार बढ़ेगी आप गई है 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 आप कही है रफ्तार बढ़ेगी आप कही है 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 वाव आ गया न मज़ा इस वीडियो के बारे में या संगीत अभ्यास के बारे में आपको कोई मुश्किल हो तो आप मुझे कभी भी मेरे मोबाइल नंबर 88791-83901 पर फोन कर सकते हो मैं आपके डाउट्स क्लियर करने की जरूर कोशिश करूंगा